Champions trophy 2025 Pakistan में होनी है, क्या देख रहे हैं इस champions trophy के बारे में? पाकिस्तान cricket को और पाकिस्तान cricket टीम को दोबारा उसकी वो ग्लोरी दिलानी है, तो क्या उस तरफ कोई विजन है आपका?
आप उस सिस्टम को टाइम दो। आप हर साल नए चेयरमैन आते हैं, नया सिस्टम आता है, तो इस तरह काम नहीं चलता।
पहले बाबर कैप्टन थे, फिर शाहीन बने, फिर बाबर कैप्टन बन गए, आपको लगता है जल्दी जल्दी चेंजेस हो रहे हैं?
जो मेन इश्यूज़ हैं उन इश्यूज़ को ढूंढना पड़ेगा और वो हैं इश्यूज़ जिसकी वजह से हमारी cricket सफ़र कर रही है।
जी। आप तैयार हैं अगर आपको जिम्मेदारी मिलती है पाकिस्तान टीम का कोच बनने के लिए या फिर national selector, chief selector? Virat Kohli कभी भी आज तक पाकिस्तान में कभी cricket नहीं खेले हैं। I think ये लास्ट मौका हो सकता है उनके लिए पाकिस्तान में INDIA की तरफ से cricket खेलने का, तो देखना चाहेगी पूरी पाकिस्तान की आवाम। अच्छा लाला, एक ना और भी पाकिस्तान में इस चीज़ को लेकर चर्चा है कि पाकिस्तान cricket को और पाकिस्तान cricket टीम को दोबारा उसकी वो ग्लोरी दिलानी है, तो आपको shahid afridi जैसा बंदा ड्रेसिंग रूम में चाहिए या सेलेक्टर के तौर पे चाहिए, तो क्या उस तरफ कोई विजन है आपका?
देखें, आ, मेरा सिर्फ एक ही चीज़ पे बिलीव है, जब आप किसी भी डोमेस्टिक cricket के स्ट्रक्चर को आप चेंज करते हो, आप लेके आते हो, आप उस सिस्टम को टाइम दो।
जी।
आप हर साल नए चेयरमैन आते हैं, नया नया सिस्टम आता है, तो इस तरह काम नहीं चलता। आप कोई भी सिस्टम मिलके सारे सीनियर्स चेयरमैन बोर्ड के साथ मिलके जो सीनियर क्रिकेटर्स हैं या जिन्होंने काफ़ी अर्सा डोमेस्टिक cricket खेली हुई है, उनको एक टेबल पे बिठाएं और उनसे एक ही प्लान बनाएं और उसी प्लान को एग्जीक्यूट होने दें तीन साल तक, उसके रिजल्ट तो आने दें। अगर आप हर साल सिस्टम चेंज करते रहेंगे तो फिर क्या रिजल्ट आएगा इसका?
पहले बाबर कैप्टन थे, फिर शाहीन बने, फिर बाबर कैप्टन बन गए, आपको लगता है जल्दी जल्दी चेंजेस हो रहे हैं, पूरा एक लंबा रोप मिलना चाहिए जो भी कप्तानी करे?
देखें, वही वाली बात है कि मैं ये कह रहा हूँ कि कोई भी चेयरमैन आता है तो एटलीस्ट उस चेयरमैन को भी तीन साल देने चाहिए।
जी।
आ, तो चेयरमैन तीन साल रहेगा तो कप्तान भी दो तीन साल रहेगा।
जी।
तो आई मीन कि आप चेयरमैन के साथ चेंज होने से फिर नीचे चीज़ें चेंज नहीं होनी चाहिए। जो मेन इश्यूज़ हैं उन इश्यूज़ को ढूंढना पड़ेगा और वो हैं इश्यूज़ जिसकी वजह से हमारी cricket सफ़र कर रही है।
जी।
तो मेरे ख्याल में हमें दोबारा हम इस ट्रैक पे दोबारा आ सकते हैं। इस पाकिस्तान की cricket ने बहुत बड़े बड़े नाम पैदा किए हैं जिनकी वजह से मुल्क पहचाने जाते हैं। तो मेरे ख्याल में कोई बड़ी बात नहीं है। असल चीज़ ये है कि मेरिट के ऊपर काम हो और सही बंदा सही कुर्सी पे बैठे, रिज़ल्ट खुद आ जाएंगे।
आप तैयार हैं अगर आपको जिम्मेदारी मिलती है पाकिस्तान टीम का कोच बनने के लिए या फिर नेशनल सेलेक्टर, चीफ सेलेक्टर?
देखिए, मैं मैं हमेशा से मेरा बिलीव ये है कि जितने आपके जिन्होंने काफ़ी cricket पाकिस्तान के लिए खेली है, उनको पाकिस्तान टीम से ज़्यादा ग्रास रूट लेवल पे काम करने की ज़रूरत है।
जी। ओके, ओके।
तो हम पाकिस्तान टीम तो परफॉर्मेंस की जगह है, वो खाने पीना, खाना किस तरह खाना है, ट्रेनिंग किस तरह करनी है, वो जगह नहीं है, वो परफॉर्मेंस की जगह है।
जी। वो नहीं।
आपको हम जि, जितने भी क्रिकेटर्स, मुझे हटा दें चलें, और जितने हमारे सीनियर क्रिकेटर्स हैं जो पाकिस्तान से काफ़ी खेले, उन्हें ग्रास रूट लेवल पे अच्छे टीचर्स होंगे, अच्छे स्टूडेंट्स होंगे।
Champions trophy 2025 Pakistan में होनी है। पाकिस्तान की टीम 2023 में इंडिया आई वर्ल्ड कप के लिए, अब इंडियन टीम की बारी है पाकिस्तान की। क्या देख रहे हैं इस champions trophy के बारे में?
अब मेरे ख्याल में मैं वेलकम करता हूँ इंडिया टीम को, होना चाहिए। पाकिस्तान भी जब टूर करता रहा हमें बहुत इज़्ज़त मिली इंडिया में, बहुत प्यार मिला है। और इसी तरह इंडिया टीम जब 2005 में मेरे ख्याल में जब आए थे तो बहुत इज़्ज़त, बहुत प्यार सबको मिला, सबने बहुत इंजॉय किया। तो एक क्रिकेटर्स का जो रिलेशनशिप है या ये जो cricket टूर्स वगैरह हैं, इनको सियासत से दूर रखना चाहिए। अपने सियासत बात की चीज़ है, इससे अच्छी सियासत और कोई नहीं है कि मुल्क में आपस में cricket खेल रहे हैं, इंडियंस पाकिस्तान आ रहे हैं, पाकिस्तानी इंडियंस जा रहे हैं, इससे और खूबसूरत रिलेशनशिप और क्या हो सकती है।
virat kohli कभी भी आज तक पाकिस्तान में अपना कोई cricket मैच कभी cricket नहीं खेले हैं और अब आई थिंक ये लास्ट मौका हो सकता है उनके लिए पाकिस्तान में इंडिया की तरफ से cricket खेलने का। तो आपको लगता है कि विराट को देखना चाहिए पूरी पाकिस्तान की आवाम?
मेरे ख्याल में विराट को पाकिस्तान में मैं ये कहूँगा कि विराट को जो प्यार इंडिया में मिला है, मेरे ख्याल में वो प्यार भूल जाएगा जो पाकिस्तान में, इसलिए कि बहुत क्रेज़ है पाकिस्तान में, लोग उसको बहुत पसंद करते हैं, इवन कि मेरा फेवरेट प्लेयर है वो। तो विराट की अपनी एक क्लास है और मेरे ख्याल में टी ट्वेंटी नहीं छोड़नी चाहिए थी, क्योंकि टी ट्वेंटी उसकी वजह से खूबसूरत लगती थी।
अच्छा। अच्छा, हाँ, तो मतलब आप चाहते थे कि विराट अभी भी और टी ट्वेंटी खेले?
खेले, खेल सकता है, क्यों नहीं खेल सकता? मेरे ख्याल में फॉर्म में है, फिट है, रोज़ ट्रेनिंग करता है अपनी, आ, और आई थिंक कि उसके होने से जो नए प्लेयर्स आएंगे उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगी टीम में, क्योंकि आप एक साथ सारे यंगस्टर्स नहीं लेके आ सकते, आप कॉम्बिनेशन बनाते हो सीनियर्स और जूनियर्स का। तो मेरे ख्याल में विराट से जो प्लेयर सीख सकता है वो किसी और से नहीं सीख सकता।
शाहिद भाई, अगर इंडियन cricket की मैं बात करूं, इंडियन किसी क्रिकेटर के बारे में बात करूं, आपके हिसाब से कौन वो एक नया है जो आप देखते हैं कि जैसे सचिन के बाद विराट आए, अब आगे किसको देखते हैं और क्यों?
खैर सचिन, विराट बड़े परफॉर्मेंस, बड़े नाम। आई डोंट नो कि इंडिया की तरफ से नेक्स्ट कौन आएगा, लेकिन गिल के अंदर मुझे, शुभमन गिल के अंदर मुझे वो चीज़ नज़र आती है जो एक बैट्समैन की बहुत खूबसूरत लगता है जब इनिंग खेलता है वो।
शुभमन गिल।
तो मेरे ख्याल में हैं लड़के हैं ऐसे, इंडिया चाहे तो मेरे ख्याल में, क्योंकि आईपीएल की वजह से इतनी टीमें आ गई हैं या इतने प्लेयर्स आ गए, इतने प्लेयर्स को अपॉर्चुनिटी मिली है। राहुल ने बड़ा ज़बरदस्त काम किया है नीचे लेवल पे, देन पे नेशनल टीम के साथ। तो इस तरह के लोग हैं कि आप दो टीमें बना सकते हैं।
आप इंडियन cricket को फॉलो करते हैं? जैसे जब जाके वो किसी टूर पे जो होते हैं, कोई सीरीज़ खेल रहे होते हैं, तो आपकी नज़र रहती है कि देखें यार कौन अच्छा स्टार आ रहा है जिससे थोड़ा पाकिस्तान cricket में भी थोड़ा और हम देख सकेंगे और बेहतर हो?
जहाँ ज़रूरत होती है वहाँ देख लेता हूँ, लेकिन क्योंकि cricket के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें, फाउंडेशन और बहुत सारी चीज़ें और चल रही हैं, होती हैं, लेकिन जहाँ ज़रूरत होती है देखता हूँ उस प्लेयर को।
जी, आपकी फाउंडेशन भी है।
और आ, मैं समझता हूँ कि मेरा जिस तरह मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान के पास भी इतना टैलेंट या इतने प्लेयर्स हैं कि वो भी अपनी दो टीमें बना सकता है, तो वाई नॉट के आई मीन के लड़के हैं आपके पास, सिर्फ उनकी ग्रूमिंग करनी है, उनकी स्किल्स डेवलपमेंट जो मॉडर्न डे cricket है उस उस माइंडसेट से अपने बच्चों को नीचे लेवल से शुरू करना है खिलाना, डोमेस्टिक लेवल से, ताकि उनका माइंडसेट शुरू से ही चेंज रहे।
क्या चीज़ें कर सकते हैं बेहतर? जैसे आपने बोला कि पाकिस्तान cricket टीम में ज़्यादा कुछ बदलाव करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने देखा है कि अभी भी आज भी वही बात हो रही है कि जो आपकी टीम यहाँ पर खेल रही है शायद उसके चाहने वाले और ज़्यादा हैं, वो उनके अंदर एक अलग एग्रेशन नज़र आता है जो थोड़ा सा कई बार यंग टीम में थोड़ा मिस होता है। आपको लगता है?
शुक्र है जीत रहे हैं यहाँ पे।
<laughs> चार मैच जीत गए आप लोग। हाँ।
<laughs> जीत रहे हैं यहाँ पे। देखिए अब हम लोगों ने जो करना था वो कर लिया। अब इन बच्चों का हम तो यहाँ पे बस वैसी ग्राउंड में खड़े हैं और लोगों को एंटरटेन करने की कोशिश कर रहे हैं इन उम्रों में भी। लेकिन जब आप जीतते हो ज़ाहिर बात है लोग आते हैं, क्राउड आता है और आपको आप अपनी जो भी आप इस उम्र में कर सकते हो बैटिंग बॉलिंग तो आप दिखाने की कोशिश करते हैं। लेकिन यह है कि क्राउड का आना बहुत इंपॉर्टेंट है और पाकिस्तानी इंडियन हर जगह आपको मिलेंगे दुनिया में, हर जगह। जिस तरह आलू मिलता है ना हर जगह, इस तरह पाकिस्तानी इंडियन <laughs> दुनिया में हर जगह ही है। तो आई मीन कि अच्छा है, हम आए एंटरटेन करने के लिए और उम्मीद करते हैं कि आगे भी अच्छे मैचेस होंगे, क्राउड और आएगा।
बस मैं आपके तीस सेकंड और लूंगा, मैं एक छोटा सा रैपिड फायर आपसे करूंगा, एक एक आंसर का सवाल होगा बस। आ, आपके हिसाब से आज की जनरेशन का सबसे बेस्ट बैट्समैन कौन है?
हाँ, आज की जनरेशन के हिसाब से यार मुझे नो डाउट, क्योंकि विराट को मैं बड़ा रेट करता हूँ कि he is the match winner, और babar azam को बिल्कुल, बाबर एक ऐसा प्लेयर है कि जो आ, मेरे ख्याल में इतना कंसिस्टेंट परफॉर्मर बड़े कम आए पाकिस्तान टीम में।
गेंदबाज कौन बहुत सबसे ज़्यादा पसंद है फास्ट बॉलिंग में अगर बात करें तो?
हाँ, फास्ट बॉलिंग में बुमराह, शुरू से ही मुझे बुमराह बहुत पसंद रहा है। हर फॉर्मेट के अंदर वो लड़का जो है ना, किसी भी वर्ल्ड की टीम हो तो वो उस हर टीम में हो सकता है।
जी।
आ, इसके अलावा आप कह सकते हैं हाँ अब नसीम शाह है आपके पास, शाहीन के कुछ अगर स्पेल्स मैं देखूं हाँ तो कुछ स्पेल्स बहुत आउटस्टैंडिंग रहे हैं उसके।
हाँ, बहुत शानदार है।
ये बॉलर है।
कैप्टन कौन पसंद है आपको जो काम भी हो इस समय, बेस्ट कैप्टन जिसको देख के बड़ा मजा आता है जब वो कप्तानी कर रहा हो?
जब वो कप्तानी कर रहा हो, कौन से ऐसे कप्तान है अभी?
रोहित?
आ, रोहित भी कभी कभार अग्रेसिव हो जाता है, मैं देखता हूँ उसकी ज़बान मुझे पता चल रही है तो क्या प्लेयरों में से क्या बात कर रहा है वो <laughs> सारे उसके मुझे उसकी बॉडी लैंग्वेज बता देती है।
गार्डन में घूमने वाले
अब तो कैमरे इतने लगे हुए होते हैं कि आप छुपा नहीं सकते अल्फाज अपने। आ, कौन हो गया यार, नहीं याद आ रहा मुझे इस वक्त।
अच्छा, कप्तान का वो नहीं है। स्पिनर?
स्पिनर में राशिद, राशिद एंड क्या नाम है आपके इंडियन का?
राशिद खान, कुलदीप यादव।
कुलदीप। कुलदीप
क्या कुछ कहेंगे आप, खुद स्पिनर रहे हैं, कुलदीप में क्या स्पेशल कुछ आप?
आई थिंक कि बहुत सारे बैट्समैन मेरे ख्याल में जब तक उसके अगेंस्ट नेट में जाके प्रैक्टिस ना करें तो इतना ईजी नहीं है पिक करना, और पहले से उस लड़के ने इम्प्रूव भी किया। अगर मैं पहले की cricket देखूं उसकी और अब की देखूं, बहुत फ़र्क आया है। अब थोड़ा सा टाइम लेता है और कंडीशन पिच रीड करके वो लड़का अपनी पेस में वेरिएशन लेके आता है।
लोग सूर्य कुमार यादव के लिए हमेशा एबी डिविलियर्स से बात करते हैं, कई बार उनमें झलक वो shahid afridi वाली भी नजर आती है जिस तरह से अटैकिंग cricket खेलते हैं। तो अगर आज आप उनको बॉलिंग कर रहे हो तो, तो क्या प्लान होता मतलब?
प्लान मैं बैट्समैन देख के प्लान करते हो, आप पिच देख के प्लान करते हो किसी भी बैट्समैन बैटिंग के खिलाफ। लेकिन मेरी बॉलिंग में ये था कि मैंने कभी ज़्यादा बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं करता था। मैं wicket to wicket away bowler से बैट्समैन से रखने की कोशिश करता था। अच्छा प्लेयर है नो डाउट, जब तक वो परफॉर्म करता रहेगा। अभी आप ठीक है, मेरे ख्याल में थोड़ा सा उसको खेलने दें, थोड़ा और परफॉर्म करने दें, आ, कुछ अच्छे अच्छे मैचेस जैसे धोनी वगैरह ने पास में जितवाएँ, इस तरह के मैचेस जितवाने दें, फिर किसी के साथ भी आप कर सकते हैं कंपेयर उसको।
जी। लाला, लीग्स तो बहुत हो रही हैं, लेकिन पाकिस्तान के लिए एक बार फिर खेलना, थोड़ा उस बारे में बताएं एक्सपीरियंस।
वेल, मेरे ख्याल में आई थिंक ये बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव लिया है। uh, अच्छी बात यह है कि जिन प्लेयरों के साथ हमने काफ़ी cricket खेली है या जिसके जिनके अगेंस्ट हमने cricket खेली है, काफ़ी दोबारा एक ही प्लेटफॉर्म पे ऐसे सारे प्लेयर्स को मिला और uh, मेरे ख्याल में दोबारा पाकिस्तान के लिए खेलना मैंने तो नहीं सोचा था <laughs> लेकिन वेल आई थिंक जिस तरह मैंने कहा कि एक साथ मिल के जितने भी पुराने क्रिकेटर्स हैं और अच्छी लीग देखने को मिल रही है, जो लास्ट मैच पाकिस्तान INDIA का हुआ है, जिस तरीके का क्राउड का रिस्पांस था वो बहुत आउटस्टैंडिंग रिस्पांस रहा है दोनों टीमों के लिए। तो आई मीन कि sports एक हमेशा से मैं कहता रहा हूँ कि sports से अच्छी cricket स्पेशली इससे अच्छी डिप्लोमेसी कोई और नहीं है। तो आई थिंक इस चीज़ को कंटिन्यू रखना चाहिए। पुराने क्रिकेटर्स आ रहे हैं, वो भी अपने अपने टाइम के रह चुके हैं। मैं तो कहूँगा कि जितने प्लेयर्स और जो एक्स क्रिकेटर्स हैं किसी भी मुल्क से, चाहे INDIA से हो, साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलियन, अब मेरे ख्याल मुझे ये लग रहा है कि नया जब अगले साल होगी ये वाली लीग होगी तो मेरे ख्याल में और अच्छी टीमें बन के आएंगी।
और जिस तरह से पाकिस्तान के प्लेयर्स की फिटनेस की मैं बात करूं, चाहे आपकी बात करूं, यूनिस भाई की बात करूं, लोग कह रहे हैं कि इस फिटनेस को देखकर तो 25 की champions trophy और 26 का वर्ल्ड कप भी सामने है।
<laughs> नहीं नहीं नहीं, बहुत फ़र्क है। आ, मेरे ख्याल में बड़ी बात है कि हम ग्राउंड में उतर जाते हैं और खेल लेते हैं, क्योंकि गैप इतना बड़ा आ जाता है, छः छः सात सात महीने हम बैट बॉल को हाथ ही नहीं लगाते हैं, हमारी दूसरी एक्टिविटीज़ काम बहुत ज़्यादा है, फाउंडेशन की चीज़ें बहुत सारी हैं, तो काफ़ी अरसे बाद ग्राउंड के अंदर आना। और मेरे ख्याल में यूनुस यूनुस ये है कि क्लब cricket वगैरह खेलता रहता है, बाकी लड़के फिट हैं, वो फिट है, मैं थोड़ा सा अभी अनफिट हूँ।
शाहिद भाई, आपने हमारे लिए वक्त निकाला, आपका हमसे बात करने बहुत बहुत शुक्रिया।
खुश रहो, खुश रहो, thank you, thank you.
Thank you, thank you.